दोस्तों आपका अगर बजट कम है तो आपको 2,30,000 का थ्रेसर मात्र मिलने वाला है 1,50,000 रुपए में दोस्तों आपने देखा होगा 3 पंखा, 4 पंखा, 5 पंखा, 6 पंखा, 7 पंखा अब तो एलिवेटर वाला भी थ्रेसर आ गया दोस्तों तो वो सारे कलेक्शन आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ दोस्तों समय के साथ बदलना हर किसी के लिए जरूरी नहीं तो आप पीछे चुड़ जाएंगे और कोई आगे निकल जाएगा दोस्तों यहां पी मिलने वाला है साथ पंखे का थ्रेसर एलिवेटर वाला थ्रेसर और थ्रेसर को लेकर बहुत ही सांदार कलेक्शन मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों सूर्जी थ्रेसर का जी यहां दोस्त सबसे बहतर है और हमारे पास किस किस केटेंगेरी का थ्रेसर झाल हमारे पास चार पंखा है उपस्ट पंखजच में अभी ट characters जा यहां एक लाग रुपया मात्र देना होगा बाकि सब बैंकों से फैनेस हो जा रहा है थ्रेसर अच्छा सर और दोस्तों यह थ्रेसर के आपको मैं अगर क्वालिटी की बात करूं तो सुर्जीत की अवसी बताने की जरुवत दोस्तों यह चतिसगड में ही मनिफेक्चर करता है सबसी अच्छी बात दोस्तों और इसके जो लोहा की क्वालिटी है इसके जो प्रोड़क की क्वालिटी है वह काफी हेवी आपको फिल कराएगा जैसे अगर यह चादर आप देखेंगे क्वालिटी वाइस आप देखेंगे तो यह थ्रेसर जो है काफी अच्छी प्रोड़ इसमें रखने भी लगे हैं। बिल्कुल बिल्कुल। उसी वड़ी अच्छी चीज है कि केस्टमर का कुछ छोटे मोटे टूट-फूट होता है। तो उसी सहर में अगर पार्स दुगान टेक्टर वालों के पास जाता है तो अब लेवल मिल जाता है। बिल्कुल क्योंकि दोस्तों अगर थ्रेसर आपका सीजन वाइस है। तीस दिन से पैंतालीस दिन या साड़ दिन ही आप थ्रेसर यूज करेंगे। और उस बिच अगर आपका थ्रेसर तीन से चार दिन खड़ा हो जाए पार्ट को लेकर तो पूरा आपका लॉस होने वाला है सर इसमें अभी जो सबसेडी भी मिल रही गौर्मिन्ट के तरफ से वो भी स्वीधय मिलने वाला है किसान मिल रहा है ना 5 एकर से नीचे वालों को जो भी सबसेडी मिलेगा किसान अपना फार्मल्यटी पूरा दे देगा हम पूरा वहां पहुंचा देंगे कमपनी तक उसके यहां पर आपको 7019 का टायर मिलने वाला है तो उस जगह पर बड़े टायर होने से आपको मेड को पार करने में काफी सहलियत मिलीगी क्योंकि आपको मालूम है दोस्तो अभी जो थ्रेसर है वो बहुत लंबे हो चुके हैं दोस्तो तीन पंखे के थ्रेसर आप वहीं पर चरकी म घुमा सकते थे लेकिन लंबे होने से आपको मोडने में दिकत होता था उसके लिए शमधान निकाला को बढ़ कर और वहीं अगर मैं इसके फ्रंट की बात करों तो आपको फ्रंट में भी आप अपको दिखा दूँ इसके बेरिंग पार्ट आप देश सकते हैं पीटियो और एक चीज अची चीज आपको बता हूँ दोस्तो यह जो बेरिंग है 6311 की इसमें बेरिंग लगती है और इसका जो कैप टैप का बेरिंग आपको दिया गया है अभी जो बेरिंग आप देखते हैं दोस्तो वह UC देते हैं उसकी जो उपर की कॉलर है वो तूटने की समस्यारी लेकिन सूर्जीत कमपनी के साथ आपको यहाँ पर बॉक्सी टाइप का ही बेरिंग मिलने वाला है इसकी जो चमता है चलने की वो यूसी बेरिंग से काफी अच्छी मानी जाती है दोस्तो यहाँ पर थ्रेसर की collection की में बात करूँ तो दोस्तो बहुत ही अच्छा यहाँ पर थ्रेसर का कलेक्सान है चार-फांच पंखे से लेकर साथ पंखे तक और एलीवेटर वादावी थ्रेसर यहां पर आपको अब लेबल कराये जाएगा काफी बढ़ा सर का सेटट आप है यहाँ पे ठीटर को लेकर काफी बड़ी स्टॉक यहाँ पर रखी जाती है सर अगर्ड़ाईस के मैं बात करूँ तो ठ्रेशन का क्या क्या प्राई Tribe होने वाल है सर छोटे पंखी से लेके बड़े पंखी तग पांच पंखा aja और जैसे च्छे पंखा नार्माल है तो लाग रुपिया है जी साथ पंखा नार्माल है दोलाग दस हजार है और जैसे एलिएटर लेता है तो 3300 रुपिया उसमें पलश हो जाएगा प्लस होते जाता है यह पंक्खे के डिपेंड की वर घृस्टो और एलीवेटर वाला आज के kell कि अच्छ है दोस्तो क्योंकि आपको उसमें दारेट्ट बोरी में भरने का उपसन मिल जाता है और दूस्तों साथ ही आप ट्राली में भी खाली कर सकते हैं वो आपसन बहुत ही अच्छा मिलता है और दोस्तों अगर बजट कम है तो आपको 2,30,000 का थ्रेसर मात्र मिलने वाला है 1,50,000 रुपए में वो थ्रेसर कौन सा होने वाला है मैं आपको दिखा दों दोस्तों यह रहा सुर्जीत का यह भी थ्रेसर दोस्तों टोटली एगर इसको मैं बोलूं दोस्तों तो यह न्यू ही मान कर चलिए इस थ्रेसर को सर इस थ्रेसर का कप का मॉडल है और कैसा है यह साल भर पुरानी है 2020 का मॉडल है और यह पांच पंखा थ्रेसर है नार्मल में है और इसका प्राइस जो है मा एक लाग पचास अजार में यह तो साल बर ही पुराना है वैसी भी थ्रेसर दोस्तों लोग तो सदीयों सचलाते आते हैं उसे कोई दिक्कत नहीं होता लेकिन एक लाग पचास अजार रुपए में मिलने वाला है जो भी रिपेरिंग हो रहा था जाली वाली था सब पूरा चे दिया और काफी अच्छा इस टॉक आपने मेंटेन करते हैं दोस्तों उमीद करता हूं यह वी वीडियो आपको बहुत सांदार लगा होगा नीचे कमेंट करके बताए यह वीडियो आपको कैसी लगी इसी तरीके का धमाकेदर वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइ आपको